सौरव गांगुली, दिनेश कार्तिक और rishabh pant में से इस खिलाड़ी को चाहते हैं वर्ल्ड कप टीम में। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, इंग्लैंड एंड वेल्स के मेजबानी में होने वाले वर्ल्ड कप को लेकर अब कुछ ही महीने का समय है। अब ऐसे में हर किसी टीम की नजरें अपने संयोजन पर होगी, लेकिन इसी बीच वर्ल्ड कप की प्रबल दावेदार भारतीय क्रिकेट टीम की दावेदारी पर ऑस्ट्रेलिया से मिली हार के बाद कुछ दिक्कतें जरूर पैदा कर दी हैं। वर्ल्ड कप में दूसरे विकेटकीपर माने जा रहे हैं पंत को लगा सकता है झटका। भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जो हार मिली उससे कई सवाल एक बार फिर खड़े कर दिए हैं, जिसमें अब सबसे बड़ी बात यह सामने आ रही है कि आखिर आप धोनी के बाद दूसरा विकेटकीपर किसे चुनोगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ युवा विकेटकीपर बल्लेबाज को बड़ा मौका मिला था, लेकिन उन्होंने इस मौके को पूरी तरह से गंवा दिया है और एक बार फिर उनकी जगह पर बन आई है। सौरव गांगुली नहीं चाहते हैं कार्तिक को पंत से पहले टीम में चुनना। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय टीम मैनेजमेंट ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज से अनुभवी विकेटकीपर बल्लेबाज दिनेश कार्तिक को टीम से बाहर रखा था, लेकिन पंत की नाकामी ने कार्तिक को मौका देने की संभावना को बढ़ाया है। भले ही यहां पर ने एक बार फिर वर्ल्ड कप स्क्वाड के लेकर अपनी संभावना बनाया है, लेकिन भारत के पूर्व दिग्गज कप्तान सौरव गांगुली का मानना है कि वो rishabh pant को दिनेश कार्तिक से ऊपर रखेंगे। कार्तिक से पहले rishabh pant को मिले मौका, वो है भविष्य के खिलाड़ी। सौरव गांगुली ने कहा कि मैं तो rishabh pant को दिनेश कार्तिक के ऊपर रखूंगा। पहले वो कई बार आगे आए हैं, लेकिन हमने कार्तिक के बल्ले से बड़ी पारी नहीं देखी है जो केदार जाधव ने टीम के संघर्ष के दौरान खेली है। तो अगर इन दोनों में से किसी एक को चुनना होगा तो मैं पंत को चुनूंगा, क्योंकि वो भविष्य का खिलाड़ी है। सौरव गांगुली ने आगे कहा, लेकिन ये बहुत संभव है कि पंत का कार्तिक में से कोई भी वर्ल्ड कप के लिए नहीं चुना जाएगा। जिस तरह से उन्होंने हाल ही में विजय शंकर का समर्थन किया है, यह संभव है कि दोनों frontline backup wicket keeper में से कोई भी इंग्लैंड में जगह नहीं बना पाएगा। तो इसी स्थिति में शंकर को चुना जाएगा। केएल राहुल, पंत और कार्तिक में से एक को चुना जाएगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आए तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को like और शेयर जरूर कीजिए। और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं। धन्यवाद।